इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। अल्जाइमर रोग वाले लोगों में मस्तिष्क में कुछ तंत्रिका कोशिकाएं मर जाती हैं। इसके परिणामस्वरूप एसिटाइलकोलाइन नामक रसायन का स्तर कम होता है जो तंत्रिका कोशिकाओं को एक दूसरे के साथ संवाद करने में मदद करता है। इससे मनोभ्रंश के लक्षण जैसे स्मृति हानि, भ्रम, भटकाव, भाषण और भाषा के साथ समस्याएं और व्यक्तित्व में परिवर्तन होता है। Alzil 10 Tablet एसिटाइलकोलाइन की मात्रा बढ़ाता है और मस्तिष्क की कोशिकाओं को संचार करने में मदद करता है। इसलिए यह स्मृति, जागरूकता और कुछ समय के लिए दैनिक कार्यों को करने की क्षमता जैसे कुछ लक्षणों में सुधार कर सकता है। हालांकि यह कोई इलाज नहीं है। आपको दवा का उपयोग ठीक उसी तरह करना चाहिए जैसा कि निर्धारित किया गया है। आपके लक्षणों में सुधार होने में कई सप्ताह लग सकते हैं, इसलिए दवा का उपयोग करते रहें, भले ही आपको नहीं लगता कि यह काम कर रही है। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Alzil 10 Tablet भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। अल्जाइमर रोग में स्मृति हानि मस्तिष्क में सिग्नल ट्रांसमिशन की गड़बड़ी के कारण होती है। Alzil 10 Tablet कोलिनेस्टेरेस इनहिबिटर होता है। यह तंत्रिका संकेतों के प्रसारण में शामिल एक रासायनिक संदेशवाहक यानी कि एसिटाइलकोलाइन के स्तर को बढ़ाकर काम करता है। इससे याददाश्त और सोच में सुधार होता है। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।